अक्सर लोग ये भूल जाते हैं कि कौन सा नंबर किस नंबर से कटेगा, ये सब याद करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। इसी को शॉर्ट करने के लिए, इसी को सरल बनाने के लिए आज हम डिविजिबल रूल बताएंगे। डिविजिबल रूल क्या होता है उसके बारे में आज जानकारी लीजिए। सबसे पहले हम देखेंगे 2 से डिविजिबल रूल क्या होता है। कहने का मतलब 2 से कौन कौन सी संख्याएं कट सकती हैं उनको हम देखते हैं। देखिए पहला नियम क्या है, divisible by 2, मतलब 2 से विभाज्यता का नियम क्या है। इसके लिए आपको क्या करना होगा, खाली लास्ट डिजिट देखना है, अंतिम अंक देखना है। अंतिम अंक 0 हो, 2 हो, 4 हो, 6 हो या फिर 8 हो। कहने का मतलब अंतिम अंक सम संख्या हो जाएगी। तो सम संख्या मतलब क्या, 0, 2, 4, 6 या 8 हो जाए तो जितने भी नंबर होंगे वो सब 2 से डिविजिबल हो जाएंगे। चलिए एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल क्या है हमारे पास, तो एग्जाम्पल हम लेते हैं, किसी भी संख्या के लास्ट में 0 आ जाए, चाहे कितनों बड़ी संख्या रहे, 2 आ जाए, 4 आ जाए, 6 आ जाए या फिर 8 आ जाए। तो इन जितने भी नंबर लिखे हैं पांचों नंबर, लास्ट में इन पांचों में से कोई भी एक आया तो वो सम संख्या कहलाएगी। सम संख्या बोले या फिर बोले 2 से डिविजिबल, तो 2 से जो डिविजिबल होगा वो सम संख्या होगी, जो 2 से डिविजिबल नहीं होगी वो विषम संख्या होगी। तो एग्जाम्पल में हम क्या क्या लिख सकते हैं, आपको मर्जी, लास्ट में क्या क्या है जो जो लिखना चाहे वो लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, नो प्रॉब्लम। इस टाइप से आप बहुत सारी चीज़ें लिख सकते हैं ETC। अब 3 के डिविजिबल रूल के बारे में बात करते हैं। तो divisible by 3 का क्या प्रोसेस है, देखिए divisible by 3, इसमें क्या होगा, जितने भी अंक होंगे अंकों का योग, और अंकों का योग का मतलब अंकों को जोड़ेंगे, सम करेंगे। अगर वो जो वैल्यू है 3 का गुणज आया, 3 का गुणज का मतलब जोड़ने के बाद 3 के टेबल में आया, तो वो संख्या 3 से डिविजिबल होगी। कोई भी नंबर होगा, कितना भी बड़ा नंबर होगा, वो 3 से विभाजित हो जाएगा। वो कंडीशन देखिए क्या है कि क्या होगा, जितने भी अंक होंगे, जितने भी संख्या में अंक होंगे उनको क्या करेंगे, जोड़ेंगे। जोड़ने के बाद अगर ये वैल्यू 3 के डिविजिबल में आ गई, मतलब 3 के टेबल में आ गई, 3 के पहाड़े में आ गई, तो वो संख्या 3 से कट जाएगी। एग्जाम्पल 4 8, 8 4 12, 3 से कट जाएगा।
इसको देखिए जोड़ेंगे, 4 और 8 12, 12 5 17, 17 4 21, तो जोड़ने पे टोटल कितना आ रहा है, 21 आ रहा है ऐड करने पे। अब ऐड करने पे 21 आ रहा है, 3 के टेबल में 21 आता है, इसका मतलब ये नंबर क्या होगा, 3 से कट जाएगा। आगे देखिए 4 8 7 6 5 कुछ भी लिख लीजिए। अब इसको जोड़िए ज़रा, तो देखिए 7 5 12 होता है, 12 6 18 होता है, 18 4 22, 18 4 कितना होता है, 22 होता है, 22 में 8 जोड़ेंगे तो 30 हो जाएगा, 3 के टेबल में 30 आता है, इसका मतलब ये भी जो है वो 3 से डिविजिबल है। सबको करना मतलब 4 3 का जो डिविजिबल रूल है वो क्या हुआ, खाली जितने भी नंबर हैं उसमें जितने भी अंक हैं, कोई भी नंबर है उसमें कितने अंक हैं, सब अंकों को क्या करना है, जोड़ना है। जोड़ने के बाद देखना है हमको कि क्या ये 3 के टेबल में आ रहा है। जोड़ने के बाद हमारे यहाँ कितना आया, 30 आया, 3 के टेबल में 30 आता है, इसका मतलब ये 3 से कट जाएगा। चलिए अब देखते हैं 4 से डिविजिबल रूल, 4 से कौन कटेगा, तो 4 से divisible by 4, divisible by 4, ये क्या है, इसमें अंतिम खाली 2 अंक देखेंगे, अंतिम 2 अंक अगर 4 से क्या हो रहा है, विभाजित है, कट जा रहा है, तो बाकी जितना भी बड़ा नंबर होगा वो 4 से कट जाएगा। एग्जाम्पल के लिए जैसे हम लिख दिए 48, 4 से कट जाएगा, इसके बगल में हम कुछ भी लिख दें तो ये सब क्या होंगे, जो भी नंबर होगा, हम बड़ा वाला नंबर चाहे जितना भी लगा रहे, खाली हम लास्ट का 2 डिजिट देखेंगे। अगर लास्ट का 2 डिजिट 4 से कट जा रहा है तो टोटल जितने भी नंबर होंगे वो 4 से कट जाएंगे। चलिए इसको बताइए डिविजिबल है कि नहीं है। लास्ट में देखिए 82, 20 चौक 80 होता है, 80 फिर 4 का टेबल में नहीं जाएगा, इसका मतलब ये 4 से डिविजिबल नहीं है, 4 से विभाजित नहीं होगा। अगर ये 84 होता तो कट जाता। चलिए आगे देखिए 2 3 4 2 8, ये देखिए लास्ट में 28, 4 से कट जाएगा, इसका मतलब 4 से डिविजिबल है, टोटल नंबर जो है 4 से डिविजिबल है। जो 4 से डिविजिबल नहीं होगा उसको हम क्रॉस कर दिए। चलिए अब देखते हैं 5 का डिविजिबल रूल क्या आता है। तो डिविजिबल बाई 5, इसके लिए क्या होगा, हमको अंतिम अंक देखना पड़ेगा। अंतिम अंक हमारे पास क्या क्या होगा, अंतिम अंक हमारे पास या तो 0 हो या 5 हो, तभी वो संख्या क्या होगी, 5 से कटेगी। एग्जाम्पल देखिए, एग्जाम्पल में लास्ट में 0 लगाइए या फिर 5 लगाइए, कोई भी नंबर लिखिए, 4 5 45 हो गया, लास्ट में 5 ही कट जाएगा। 3 6 4 5 3 4 5 0 7 6 8 5, इस टाइप से जितने भी नंबर है अपने हिसाब से लास्ट में 0 5 0 5 ऐसे लगा देंगे तो 5 से क्या होगा, डिविजिबल हो जाएगा। चलिए अब बात करते हैं डिविजिबल बाई 6। तो डिविजिबल बाई 6 के लिए क्या होगा, देखिए ध्यान से, divisible by 6। कोई भी नंबर 2 से कट रहा है, 3 से कट रहा है, मतलब लास्ट डिजिट इसका 0, 2, 4, 6 या 8 है, पहली कंडीशन। अगर ये होल्ड कर रहा है उसके बाद 3 से भी कट रहा है, मतलब ऐड करने पे 3 का टेबल आ रहा है, तो कोई भी नंबर अगर 2 से कट रहा है और साथ साथ 3 से भी कट रहा है, 2 से भी कटेगा 3 से भी कटेगा, तो वो 6 से भी कट जाएगा। कहने का मतलब 2 और 3 से विभाजित जितनी भी संख्याएं होंगी वे संख्याएं 6 से भी विभाजित होंगी। कहने का मतलब कोई भी नंबर अगर 2 से कट रहा है और 3 से भी कट रहा है तो वह संख्या 6 से भी कट जाएगी। बस यही नियम है इसका। कहने का मतलब समझिए, जैसे मान लीजिए हमने 12 लिया, सबको मालूम है 12 कट जाएगा। ध्यान से देखिए क्या लास्ट का डिजिट क्या है, 2, 2 वाले डिजिट इसमें है। 3 का नियम क्या है, जितने अंक है उसको जोड़िए, तो 2 और 1 जोड़ेंगे तो हो जाएगा 3, 3 का पहाड़ा 3 में एक बार जाएगा मतलब कट जाएगा। इसका मतलब ये 6 से डिविजिबल है, 48 डिविजिबल है। 2 से कटेगा 3 से कटेगा तो ही वह 6 से कटेगा, अदरवाइज 6 से नहीं कटेगा। 2 से कटा 3 से कटा तो 6 से कटेगा, नहीं तो नहीं कटेगा। चलिए आप देखते हैं divisible by 7। तो divisible by 7 के लिए देखिए ध्यान से क्या है इसका। कोई भी नंबर है, जैसे मान लीजिए 4 8 6, इतना बड़ा नंबर है, क्या करेंगे इसमें, क्या करेंगे जितना इकाई का अंक है ये वाला 1 डिजिट जितना उसका डबल करेंगे। इसका जब डबल करें तो कितना आ गया हमारे पास 12 है। अब ये बचा कितना 48, तो जो बड़ा होगा उसको ऊपर लिखेंगे फिर घटाएंगे। घटाने के बाद क्या आ रहा है देखिए, 48 में से 12 घटेगा तो 36 आएगा, तो 7 के टेबल में 36 नहीं आता है, अतः क्या होगा ये 7 से डिविजिबल नहीं होगा। बस यही हमको देखना है, बड़ा नंबर रहेगा यही चीज़ बार बार रिपीट करेंगे। एक चीज़ बता देते हैं, देखिए जैसे लिख दिए 343, तो 3 का डबल कितना होता है 6, बाकी ये जितना कितना है 34, तो 34 यहाँ लिखेंगे, तो 34 में से 6 घटाएंगे तो कितना आ जाएगा 28, तो 7 के टेबल में 28 आता है, इसका मतलब ये 7 से कट जाएगा। बड़ा नंबर देखते हैं 2 4 0 1, क्या करेंगे, लास्ट का डबल कितना, 1 का डबल 2, ये कितना 240, तो 240 में से 2 घटाएंगे तो 238 आया। अब कहेंगे सर इतना बड़ा टेबल कैसे पढ़ेंगे, 7 का टेबल इतने बड़े तो नहीं पढ़ पाएंगे। तब क्या करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ये 8 को क्या करेंगे फिर डबल करेंगे, 8 का डबल 16, ये कितना है 23, तो 23 में से 16 क्या करेंगे घटाएंगे तो कितना आ जाएगा 7। आप कहेंगे सर 7 का टेबल 7 में एक बार जाएगा, आता है, क्या हो जाएगी ये 7 से कट जाएगा। इस टाइप से क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। चलिए एक आप क्वेश्चन और लेते हैं। देखिए कैसे करेंगे, इसका डबल 6 का डबल 12, ये कितना है 68, 68 में से क्या करेंगे 12 घटाएंगे, कितना जाएगा 56। 7 के पहाड़े में 56 आता है, इसका मतलब ये 7 से कट जाएगा। इससे भी इतना भी मतलब 7 का टेबल नहीं पढ़ पा रहे कोई दिक्कत नहीं, इसका फिर डबल कर दीजिए तो 6 का डबल होता है 12, और 12 में से कितना घटाएंगे 5, तो 12 में से 5 घटाएंगे तो कितना आ जाएगा 7। 7 के टेबल में 7 आता है, ये क्या हो जाएगा 7 से कट जाएगा। इस टाइप से आपको सॉल्व करना पड़ेगा। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, मतलब डिविजिबल बाई 8। अभी गौर करिए, 2 के लिए हमने क्या बताया, लास्ट डिजिट बताया, 4 के लिए क्या बताया, लास्ट 2 डिजिट, और 8 के लिए क्या बताया, लास्ट 3 डिजिट। क्या होना चाहिए, डिविजिबल बाई 2 होना चाहिए। यहाँ divisible by 2, divisible by 4 और डिविजिबल बाई क्या होगा ये 8। कितना भी बड़ा नंबर होगा, खाली हमको लास्ट का 3 डिजिट देखेंगे डिविजिबल बाई 8 की कंडीशन में। कितना भी बड़ा नंबर हो कोई दिक्कत नहीं है, उससे कोई मतलब नहीं है, खाली लास्ट का 3 डिजिट देखेंगे। जैसे मान लीजिए हमने लिख दिया 1 2 3 4 5 6। अब हमको क्या करना है, इससे कोई मतलब नहीं, हमको इससे मतलब है 3 डिजिट 456 है, किससे भाग देंगे 8 से। 8 का टेबल कितनी बार जाएगा, 8 5 40, घटा दिए कितना आ गया 5, और इधर कितना 6, कितनी बार 8 7 56, कट गया। इस टाइप से सॉल्व करना है। और ये कट गया, अगर ये 8 से कट गया तो ये जो नंबर है वो भी क्या होगा 8 से कट जाएगा। बस सिंपल सी बात है। कोई बड़ा नंबर लेते हैं देखिए अब क्या करेंगे, देखेंगे कटेगा कि नहीं कटेगा। 7 5 6 8, 8 9 72, घटाई कितना आया 3 और इधर कितना 6, 8 का टेबल 36, 4 बार 8 चौक 32, 4 बच गया, 4 से 8 से नहीं कटेगा, ये 8 से नहीं कटेगा, which is not divisible by 8। 9 की कंडीशन देखिए, 9 की संख्या 9 से डिविजिबल होगी कब, जब इसमें जितने भी नंबर हैं, जितने भी डिजिट हैं, सबको ऐड करें तो 9 का टेबल। जैसे 3 का टेबल था, 3 में हमने क्या बताया कि ऐड करेंगे तो 3 का टेबल, वैसे 9 में क्या होगा, ऐड करने पे 9 का टेबल आना चाहिए। तो अगर याद करना वेरी सिंपल है, 2 का लास्ट डिजिट क्या होना चाहिए, 2 से करना चाहिए, 4 का लास्ट का 2 डिजिट 4 से करना चाहिए, 8 का लास्ट का 3 डिजिट। अब 2 4 8 याद हो गया आराम से। अब 3 और 9 सेम सेम कंडीशन है, तो जो 3 से कटेगा उसको मतलब जो ऐड करने पे 3 का टेबल आना चाहिए, और जो 9 से कटेगा ऐड करने पे 9 का टेबल आना चाहिए। तो ये हो गया 2, ये 5 टोटल तैयार हो गया। अब बात करते हैं 6 का, तो जो 3 से कटेगा और 2 से कटेगा वो किससे कट जाएगा, 6 से कट जाएगा। तो इसके देखिए ध्यान से, 9 वाला क्या है, अंकों का योग, जितने भी संख्याएं हैं संख्या में अंकों का योग करेंगे और वो जो योग करने के बाद वो क्या होना चाहिए, 9 का गुणज आना चाहिए। और गुणज का मतलब मल्टीपल बोलते हैं इंग्लिश में, गुणज, गुणज का मतलब मल्टीपल होता है। 9 के टेबल मानना चाहिए। संख्या में जितने अंक होंगे सबको ऐड करेंगे, अगर 9 के टेबल में आ रहा है तो कहेंगे कि ये जो है 9 से डिविजिबल है, अदरवाइज नहीं है। देखिए जैसे लिखें 1 2 3 4 5 6, ऐड करिए, 1 और 2 3, 3 3 6, 6 4 10, 10 5 15, 15 में 6 जोड़े तो ये हो गया 21। क्या 9 के टेबल में 21 आता है? नहीं आता है। इसका मतलब ये 9 से नहीं कटेगा, 9 से विभाजित नहीं होगा ये। तो कौन विभाजित होगा, देखिए 4 5 4 5 5 4 और 9, 5 4 9, 9 9 18, 18 और 9 27, 27 में 9 जोड़ेंगे तो 36, 9 के टेबल में आता है, तो ये क्या हो जाएगा, 9 से कट जाएगा। ऐसे ही हमको देखना पड़ेगा। अब लास्ट जो है वो 10 का है, तो 10 के क्या है नियम, एकदम सिंपल सा है। डिविजिबल बाई 10 का जो नियम है एकदम सिंपल है। क्या है कि लास्ट डिजिट इसका क्या होना चाहिए, 0 होना चाहिए। इसका जो अंतिम अंक होगा वो क्या होगा, 0 हो तभी वो 10 से डिविजिबल होगा, अदरवाइज नहीं होगा। ठीक है, अब ये 10 का नियम यही है। तो लास्ट में कोई भी नंबर है लास्ट में 0 लगा दीजिए, वो 10 से कट जाएगा बस। अब 11 का नियम है, तो 11 का नियम देखिए क्या होता है, ध्यान से समझिए कि 11 का नियम बहुत ही इंपॉर्टेंट है। 11 का डिविजिबल रूल क्या है, देखिए जैसे हम नंबर लिख दिए 4 5 6 7 8 4 5 6, क्या करना है, एक एक गैप करके जोड़ना है। जैसे इस वाले किसके साथ, इस वाले किसके साथ, ऐसे एक एक गैप करके जोड़ना है। और इस वाले ऊपर वाले को भी जो गैप छोड़े हैं जो जो उसको जोड़ना है, एक एक गैप करके। तो ये 4 है, फिर 6 है, फिर 8 है, फिर 5 है, 4 है, 6 है, 8 है, 5 है, इन सबको जोड़ेंगे। 10 10 5 15, 15 में 8 जोड़े तो 23। ऊपर वाला जोड़िए 5 7 4 6, तो 7 5 12, 12 4 12 4 16, 16 6 22, ये हो गया 22। अब इन दोनों को क्या करना, माइनस करना है। अगर माइनस करने पे 0 आ रहा है तब तो 11 से कटेगा, या 11 टेबल आ रहा है तब तो कटेगा, नहीं तो नहीं कटेगा। घटाने के बाद कितना आ रहा है देखिए, घटाएंगे तो 1 आएगा, 1 आएगा तो इसका मतलब ये 5 से 11 से नहीं कटेगा। तो 11 से कटने के लिए क्या होना चाहिए था, यहाँ पे देखिए कौन बड़ा है, तो बड़ा हमारा नीचे वाला है। यहाँ पे अगर 1 होता मतलब 4 होता, या फिर यहाँ पे क्या होता 7 होता, या फिर यहाँ पे 5 होता, कोई भी नंबर एक कम होता तो वो क्या होता 11 से कट जाता। एक नियम देखते हैं, 1 2 3 4 5, सॉरी 1 2 3 4 5 4 3 2 1। इसको देखिए क्या ये 11 से कटेगा, देखिए 1 और 3 और 5 और 3 और 2, 1 जोड़िए, 1 प्लस 3 प्लस 5 प्लस 3 प्लस 1 जोड़िएगा तो 4 4 8, 8 5 13। इसको जोड़िए 2 4 6, 6 4 10, 10 2 12, फिर वही बन रहा है 12। तो 13 में से 12 घटाएंगे तो फिर 1 आ रहा है, इसका मतलब कि ये 11 से कटेगा नहीं। कौन कटेगा देखिए ध्यान से, जैसे लिख दिया 1 3 3 1, तो 1 और 3 जोड़े 4, 1 और 3 जोड़े 4, तो 4 में 4 गया 0, ये सब कट जाएंगे 11 से। बस यही नियम है एकदम, ठीक है। तो 4 से कटेगा, 11 से कैसे कटेगा, अब ये देखिए इतना हो गया। फिर 1 2 3 2 1, इसको देखिए कैसे कटेगा, देखिए ध्यान से, 1 3 कितना हुआ 4, 4 में एक जोड़े तो हो गया 5, ये 2 2 होता है 4, फिर ये भी नहीं कटेगा, 4 में 5 में 4 गया, 1 आ गया। तो जब इसको घटाने के बाद 0 आएगा या 11 टेबल आएगा तभी वो क्या होगा, 11 से कटेगा, अदरवाइज नहीं कटेगा। उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो पे लाइक करिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जिससे आपको इस टाइप का वीडियो हमेशा मिलता रहे। चलिए मिलेंगे हम नए वीडियो में, तब तक के लिए जय।